Hello friend, welcome to SD Tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग हम लोग आज सत्रहवां मॉडल पेपर देखेंगे सामान्य अध्ययन का, जो GIC प्रवक्ता परीक्षा के लिए ये मॉडल पेपर सभी तैयार किए जा रहे हैं। ठीक है, यहाँ से आपको 40 प्रश्न मिलेंगे और 80 प्रश्न आपके सब्जेक्ट्स के होंगे। 120 प्रश्नों की आपकी परीक्षा होगी होगी GIC प्रवक्ता परीक्षा, राजकीय इंटर कॉलेज परीक्षा के लिए। ठीक है, तो इसके पहले का वीडियो आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, वहाँ पर सोलह मॉडल पेपर आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो सभी पेपर को आप लोग सॉल्व करके जरूर जाइएगा परीक्षा में। फ्रेंड्स, इस वीडियो को भी लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा। तो चलिए प्रश्न को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, राष्ट्रव्यापी स्तनपान कार्यक्रम माँ किस संघीय मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो ये जारी किया गया है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा। ठीक है, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा माँ जो कार्यक्रम है इसकी शुरुआत जो है कब किया गया? तो 8 अगस्त 2016 को इसकी शुरुआत किया गया था। ठीक है, केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने लोगों, विशेष रूप से माताओं को स्तनपान के लाभों से अवगत कराने और इस संबंध में जो है जागरूकता पैदा करने के लिए 8 अगस्त 2016 को राष्ट्रीय स्तनपान प्रोत्साहन कार्यक्रम एम डबल ए माँ यानी मदर एब्सोल्यूट अफेक्शन, ठीक है, इसका पूरा नाम है मदर एब्सोल्यूट अफेक्शन, ठीक है, अर्थात माँ की शुरुआत की गई। ठीक है, इस कार्यक्रम का उद्देश्य है इष्टतम स्तनपान प्रथा को बढ़ावा देना है और इसमें जन्म जन्म के एक घंटे के अंदर जो है बच्चों को स्तनपान कराना और प्रथम छः माह तक माह तक जो है बच्चे के स्तनपान पर ध्यान देना और न्यूनतम दो वर्ष तक निरंतर स्तनपान कराने पर जो है जोर दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। दूसरा नंबर प्रश्न है, कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा किस समिति का गठन किया गया है? तो ये समिति का नाम है नीरज कुमार गुप्ता समिति। ठीक है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा जो है 2016 में नीरज कुमार गुप्ता समिति का गठन किया गया। सात सदस्यों वाली इस समिति का उद्देश्य डेबिट या क्रेडिट कार्ड स्वीकार करने वाली आधारभूत संरचना में वृद्धि तथा क्रेडिट कार्ड के लिए जो है विनिमय शुल्क को अस्थायी बनाए रखना है। ठीक है, तो ये नीरज गुप्ता समिति के द्वारा ऐसा प्रावधान किया गया है। तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तीसरा नंबर प्रश्न है, किताब mix six machine six machine I don't like cricket I love love it किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? तो ये है क्रिस गेल, सिक्स मशीन उसको भी कहा जाता है। ठीक है, क्रिस गेल जो है और ये वेस्ट इंडीज का एक क्रिकेटर है, तो उनकी आत्मकथा है। ठीक है, तो यहाँ पे भी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
चौथा नंबर प्रश्न है, कलिंग नरेश खारवेल का संबंध था। कलिंग नरेश खारवेल का संबंध किससे था? तो ये था महामेघ वाहन वंश से, ठीक है, महामेघ वाहन वंश से, ठीक है। मौर्य साम्राज्य के पतन के पश्चात जो है कलिंग क्षेत्र में चेदी वंश स्थापित हुआ था और इसी वंश के राज्य महामेघवाहन के नाम से जो है चेदी वंश को जाना गया, ठीक है। और हाथी गुफा अभिलेख से जो है कलिंग नरेश खारवेल की प्रशस्ति उत्कीर्ण हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। पांचवा नंबर प्रश्न है, बहमनी राज्य का संस्थापक कौन था? तो बहमनी राज्य की संस्थापक कौन था? तो अलाउद्दीन हसन था, ठीक है। ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। बहमनी राज्य की स्थापना अलाउद्दीन हसन ने जो है तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में दिल्ली के सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के विरुद्ध विद्रोह के बाद की थी, ठीक है। अपने राज्याभिषेक के बाद उसने जो है अलाउद्दीन हसन बहमन शाह, ठीक है, तेरह सौ सैंतालीस से लेकर के अट्ठावन तक की उपाधि धारण की, ठीक है। और बहमनी जो है संतलत दक्षिण भारत में जो है प्रथम स्वतंत्र इस्लामिक राज्य था, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। छठवां नंबर प्रश्न है, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था। तो अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन कब किया गया था? तो ये 1936 ईस्वी को किया गया था, ठीक है। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना जो है स्वामी सहजानंद सरस्वती द्वारा, ठीक है, सहजानंद सरस्वती द्वारा इसकी स्थापना की गई थी कब? 1936 में, ठीक है। 36 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में की गई थी, ठीक है। और इसकी स्थापना लखनऊ अधिवेशन में सहजानंद द्वारा, ठीक है, 1936 में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो इस तीनों चारों पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। और इसके संस्थापक सदस्य में भी पूछता है, तो इसके संस्थापक सदस्य में जो है एन जी रंगा थे, नंबूदरीपाद थे, राम मनोहर लोहिया थे, जयप्रकाश नारायण थे, आचार्य नरेंद्र देव थे, ये सभी जो है इसी से संबंधित थे, ठीक है। तो ये लखनऊ अधिवेशन में 1936 में सहजानंद के द्वारा जो है अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था। सातवां नंबर प्रश्न है, द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? तो द्वैत शासन का जनक माना जाता है सर लियोनिल कर्टिस को, ठीक है। नहीं सॉरी, ये गलत हो गया आंसर आपका। द्वैत शासन का जनक पूछ रहा है तो कौन सा है? हाँ तो सही तो है, सर लियोनिस नियोलिन कर्टिस। द्वैत शासन का जनक जो है लियोनिल कर्टिस को माना जाता है। भारत में द्वैत शासक भारतीय शासन अधिनियम 1919 में जो है पेश किया गया था, ठीक है। भारत में जो है 1919 अधिनियम के तहत पेश किया गया था और जनक इसका जो माना जाता है सर लियोलिस कर्टिस को माना जाता है। आठवां नंबर प्रश्न है आपका, राजनीतिक रत्नाकर का लेखक कौन है? राजनीतिक रत्नाकर एक पुस्तक है, उसके लेखक कौन है? तो उसके लेखक हैं चंद्रशेखर, ठीक है। राजनीतिक रत्नाकर नामक पुस्तक की रचना जो है चंद्रशेखर द्वारा चौदहवीं शताब्दी में की गई थी। यह पुस्तक जो है कालावध से संबंधित एक महत्वपूर्ण राजनीतिक सार संग्रह है जो मिथिला के कर्नाट वंश के इतिहास और राजनीतिक पर प्रकाश डालती है। चंद्रशेखर जो थे कर्नाटक वंश के अंतिम शासक हरिदेव सिंह के दरबार में एक मंत्री था। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नवा नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित सागरों में किसमें औसत लवणता सर्वाधिक है? औसत लवणता सर्वाधिक है तो किसमें है? तो ये है मृत सागर में। ठीक है, मृत सागर एक अति लवणीय मतलब खारे फाले की झील है जो जॉर्डन के पूर्व में तथा इजराइल और फिलिस्तीन के पश्चिम में स्थित है। ठीक है, और चौंतीस दशमलव दो परसेंट खारेपन की, खारेपन के साथ जो है इसका जल महासागरीय जल की तुलना में जो है नौ दशमलव छः गुना अधिक खारा है। यह विश्व में जल में के सर्वाधिक खारे झीलों में से एक है और यह लवणता कठोर वातावरण का निर्माण करती है, जिसके कारण जो है पौधे व जंतु इसमें विकसित नहीं कर पाते हैं। ठीक है, तो टी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। दसवां नंबर प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित भागों में द्रविडियन प्रजाति मुख्यतः कहाँ संकेंद्रित है? द्रविडियन प्रजाति कहाँ पर संकेंद्रित है? तो ये दक्षिण भारत में है। ठीक है, ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। द्रविडियन प्रजाति जो है दक्षिण भारत की जनसंख्या में एक बड़े वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है। ठीक है, तो ये ऑप्शन सही है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित स्थानों में कहाँ तांबा उद्योग स्थापित है? तांबा उद्योग कहाँ पे स्थापित है? तो ये खेतड़ी में स्थापित है। ठीक है, राजस्थान खेतड़ी, राजस्थान में स्थित है खेतड़ी। ठीक है, राजस्थान स्थित खेतड़ी भारत का प्राचीनतम जो है तांबा उद्योग का सबसे प्रमुख क्षेत्र माना जाता है। डी ऑप्शन सही होगा। बारह नंबर प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? तो स्वर्णिम चतुर्भुज क्या है? राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है। ठीक है, डी सी ऑप्शन सही होगा। स्वर्णिम चतुर्भुज एक राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजना है जो भारत को उत्तर से, ठीक है, उत्तर से दक्षिण एवं पूर्व से पश्चिम की ओर जोड़ता है। ठीक है, इसी को कहते हैं स्वर्णिम परियोजना। ठीक है, तो ये एक राष्ट्रीय राज परियोजना है। तेरह नंबर प्रश्न है, भारत में एकमात्र राज्य जो केसर का उत्पादन करता है, तो केसर का केसर का उत्पादन कौन करता है? तो जम्मू कश्मीर आप तो जानते होंगे। जम्मू और कश्मीर जो है अपने विशिष्ट मौसम के कारण जो है केसर का उत्पादन उत्पादन वाला भारत का एकमात्र केंद्र है। और ऐतिहासिक रूप से पंपोर हजारों वर्ष से कश्मीर का मुख्य केसर उत्पादक क्षेत्र बना हुआ है। ठीक है, जम्मू और जम्मू का जो है किश्तवाड़ केसर का दूसरा प्रमुख उत्पादक है। और ईरान विश्व के कुल केसर उत्पादन का पंचानवे परसेंट अकेले उत्पादन करता है। ठीक है, कौन? ईरान। ठीक है, तो विश्व में पहले स्थान पे यह है यह है। और भारत में देखा जाए तो भारत में जम्मू कश्मीर सिर्फ और पंचानवे प्रतिशत ईरान अकेले उत्पादन करता है। ठीक है, तो याद रखिएगा इसको। चौदह नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है। तो भारतीय संविधान दिवस कब मनाया जाता है? संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, भारतीय संविधान को अस्वीकार करने की स्मृति में प्रतिवर्ष 26 नवंबर का दिन जो है संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में इसी दिन भारतीय संविधान को अस्वीकार किया था। ठीक है, तत्पश्चात 26 जनवरी को इसको 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान लागू किया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे भी ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
पंद्रह नंबर प्रश्न है, भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति केवल है तो क्या है? तो केवल एक समन्वयक और पर्यवेक्षी प्राधिकारी है। ठीक है, भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी जो पंचायत समिति होती है वो समन्वय और पर्यवेक्षी प्राधिकारी होती है। ठीक है, भारत में पंचायती राज प्रणाली के अंतर्गत जो है पंचायत समिति एक कार्यकारी निकाय है, जबकि जिला परिषद सलाहकारी है, समन्वयकारी है और पर्यवेक्षी निकाय के रूप में कार्य करता है। एक प्रशासनिक अधिकारी के रूप में यह मध्यवर्ती स्तर का कार्य करता है तथा ग्राम पंचायत, ग्राम परिषद और डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के मध्य जो है एक कड़ी का काम करता है। ठीक है, तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सोलह नंबर प्रश्न है, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों पर को प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को नहीं, तो कौन कौन से प्राप्त हैं? तो भारत में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता ये तो प्राप्त है, ठीक है, कानून के समक्ष समानता ये नहीं प्राप्त है, अल्पसंख्यकों के अधिकार ये भी प्राप्त हैं, जीवन और स्वतंत्रता का संरक्षण ये नहीं प्राप्त है। ठीक है, क्या पूछा है? मौलिक अधिकारों को चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं परंतु गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। ठीक है, तो भाषण एवं व्यक्ति स्वतंत्रता गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। ठीक है, और अल्पसंख्यकों का अधिकार जो है ये भी गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। ठीक है, तो ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, बोलने की स्वतंत्रता से संबंधित अधिकारों के संरक्षण जो है किसमें दिया गया है? तो अनुच्छेद उन्नीस में दिया गया है। ठीक है, और उसमें कहा गया है बोलने के विचारों की अभिव्यक्त शांतिपूर्ण एकत्र होने का अधिकार, संघ बनाने का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र आवास संरक्षण का अधिकार, निवास का अधिकार, व्यवसाय का अधिकार, ये सारे अधिकार इसमें दिए गए हैं, लेकिन किसको? सिर्फ भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट है। सत्रह नंबर प्रश्न है, एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? एक नया राज्य बनाने में जो है संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो कैसा चाहिए? साधारण बहुमत चाहिए। ठीक है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन के तहत जो है संसद को एक राज्यों की स्थापना करने की शक्ति प्राप्त है। संसद की सामान्य बहुमत से नए राज्य का निर्माण से संबंधित विधेयक को पारित कर सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अट्ठारह नंबर प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से राज्य में लिंगानुपात सबसे कम है? ठीक है, तो बिहार की। ठीक है, जो 2011 की जनगणना है उसके अनुसार जो है 2001 से 11 तक, यानी एक दशक में जो है भारत के दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर जो है कितनी रही थी? सत्रह दशमलव सत्रह पर, सात परसेंट थी, जबकि इक्यानवे से 2000 के दशक के देखा जाए तो ये इक्कीस दशमलव चार पाँच परसेंट थी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या पूछा है, लिंगानुपात सबसे कम किस राज्य का है? तो वो बिहार का है। ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
उन्नीस नंबर प्रश्न है, किस किस अर्थशास्त्री ने भारत में सबसे पहले वैज्ञानिक दृष्टि से राय राष्ट्रीय आय का गणना किया? तो आप लोग जानते होंगे वी के आर वी राव. ठीक है, ये तो बहुत ही प्रचलित प्रश्न है, आप लोग जानते होंगे बी ऑप्शन सही है। भारत में जो है राष्ट्रीय आय को मापने का प्रथम वैज्ञानिक जो है प्रयास विजयेंद्र कस्तूरी रंगा, विजयेंद्र कस्तूरी रंगा वरदराजा राव इनका नाम था पूरा। ठीक है, विजयेंद्र कस्तूरी रंगा और वरदराज राव, इन्होंने जो है उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस में जो है सबसे पहले राष्ट्रीय आय गणना की थी। ठीक है, और उन्होंने जो है सोलह सौ नवासी करोड़ को राष्ट्रीय आय और प्रति व्यक्ति बासठ रुपया आय का अनुपात लगाया था। और उन्होंने कृषि क्षेत्र में जो है आय का अनुमान लगाने के लिए जो है उत्साह विधि और गैर कृषि क्षेत्र में जो है आय का अनुमान लगाने के लिए जो है आय विधि का प्रयोग किया था। ठीक है, और राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाने के लिए जो है प्रोफेसर राव ने राव द्वारा विकसित तकनीक का प्रयोग आज भी किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है, कई बार ये पूछा गया है, तो बी ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर प्रश्न है, काली क्रांति संबंधित है तो किससे? काली क्रांति कच्चा तेल उत्पादन से। ठीक है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है पर राज्यों द्वारा एकत्रित एवं आवंटित किया जाता है? तो कौन सा कर है? तो स्टाम्प शुल्क। ठीक है, भारतीय संविधान की धारा दो सौ अड़सठ में उल्लेख है कि स्टाम्प शुल्क जो है औषधि तथा प्रसाधनों पर उत्पाद शुल्क यद्यपि संघीय सूची में सम्मिलित है तथा केंद्रीय सरकार द्वारा आरोपित किए जाते हैं, किंतु इन्हें राज्यों को संग्रहित करने एवं उपयोग करने हेतु अधिकार दिए गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, बैंक दर का आशय क्या है? तो बैंक दर का क्या आशय होता है? तो केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज, आधिकारिक ब्याज जो होता है वही क्या कहलाता है? बैंक दर कहलाता है। ठीक है, केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज ही क्या कहलाता है? बैंक दर कहलाता है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न है, प्राचीन भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो आप लोग जानते होंगे समुद्रगुप्त को। ठीक है, समुद्रगुप्त की विजय गाथा से प्रभावित होकर जो है बी ए स्मिथ ने उन्हें भारत का नेपोलियन संज्ञा दिया था। ठीक है, किसने दिया था ये भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को किसने दिया था? तो ये भी पूछा जाता है, तो बी ए स्मिथ द्वारा। ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा, बी ए स्मिथ द्वारा जो ये उपाधि समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन के रूप में दिया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
चौबीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं है? यहाँ पे नहीं पूछा है। बनर्जी, दीक्षित, वत्स, ये तो हैं, वी ए स्मिथ नहीं है, ठीक है, ये हड़प्पा से संबंधित नहीं थे। अभी पिछले ही प्रश्न पढ़े हैं आप लोग। समुद्रगुप्त को, समुद्रगुप्त को इन्होंने क्या उपाधि दिया था? नेपोलियन का, प्राचीन नेपोलियन का, ठीक है, तो ये लेखक थे, तो यहाँ पे डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में, ठीक है। बौद्ध धर्म के प्रवर्तक थे गौतम बुद्ध और उनका जन्म कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी में हुआ था और उनके पिता जानते होंगे शुद्धोधन कपिलवस्तु के शाक्य गण के प्रधान थे तथा माता जो थी माया देवी कोलीय गणराज्य की कन्या थी। और छः वर्ष की तपस्या के बाद जो है पैंतीस वर्ष की आयु में जो है वैशाख पूर्णिमा के दिन बोधगया में निरंजना नदी के तट पर ज्ञान प्राप्त करने के उपरांत जो है गौतम बुद्ध ने सारनाथ जो वाराणसी में है वर्तमान में, आप लोग जानते होंगे, अपना प्रथम धर्मोपदेश दिया था, ठीक है। और यह घटना क्या कहला जाता है, कहलाता है? तो ये कहलाता है धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाती है इस घटना को, ठीक है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है, तो धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है। और गृह त्याग की घटना क्या कहलाता है, तो गृह त्याग की घटना जो कहलाता है महा महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। और ज्ञान प्राप्त की घटना कहला क्या कहलाता है, तो संबोधि कहलाता है, ठीक है। तो दोनों तीनों को याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। और वे वे पांच ब्राह्मण जिन्हें बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था, तो जो प्रथम उपदेश दिया था पांच ब्राह्मणों को दिया था, ठीक है, यह भी पूछा जाता है। उसमें कौंडिल्य थे, वाप्य थे, भद्रिक थे, अश्वजित थे और महानाम थे, ठीक है। तो यहाँ से सारे फैक्ट को आप लोग जितने प्रश्न पूछे जा सकते हैं सभी को हम बता दिए, आप लोग नोट कर लीजिएगा और इसको याद याद रखिएगा। छब्बीस नंबर प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो कुमारगुप्त थे ना। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की मृत्यु के बाद जो है कुमारगुप्त फर्स्ट जो है शासक बना, जिसका कार्यकाल जो है चौदह सौ चौदह, चार सौ चौदह, सॉरी, चार सौ चौदह ईस्वी से जो है चार सौ पचपन ईस्वी तक रहा था, ठीक है। और उसने दसपुर में जो है एक सूर्य मंदिर का निर्माण करवाया तथा नालंदा में जो है एक बिहार की स्थापना भी करवाई, जो आगे चलकर जो है नालंदा विश्वविद्यालय के नाम से विख्यात हुआ था, ठीक है। तो ये आपका भी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईस नंबर प्रश्न, अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ तक, यानी अठारह सौ सत्तावन में कौन था? तो लॉर्ड कैनिंग था, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो ढाई दिन का झोपड़ा क्या है? तो ये एक मस्जिद है, ठीक है। और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न है, बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ? बंग भंग के बाद जो है कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो ये ये शुरू हुआ था स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। बीस जुलाई 1905 ईस्वी को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा हुई और इसके परिणामस्वरूप जो है सात अगस्त 1905 को ईस्वी को जो है कोलकाता के टाउन हॉल में जो है स्वदेशी आंदोलन की जन्म हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। तीसवा नंबर प्रश्न है, indian National कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो आप लोग जानते होंगे सरोजिनी नायडू थी, ठीक है। indian National कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो ये थी सरोजिनी नायडू, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सरोजिनी नायडू जो है तेरह फरवरी अट्ठारह सौ सेवेंटी नाइन में आंध्र प्रदेश में पैदा हुई थी और उनके पिता जो है अघोरनाथ चट्टोपाध्याय मूल रूप से बंगाली थे और 1925 में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कानपुर अधिवेशन में जो है वे प्रथम भारतीय महिला राष्ट्रीय अध्यक्ष बनी, ठीक है। तो किस अधिवेशन में? तो ये कानपुर अधिवेशन में बनी थी। तो सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ से आपको रीजनिंग के पाँच क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। तो आकृति में सरल रेखाओं की संख्या कितनी है? सरल रेखाओं की संख्या पूछा है, तो जो ये रेखा सरल रेखा है, ठीक है, तो सरल रेखाओं की संख्या कितनी है? तो यहाँ पर देख लीजिए ए बी, मान लीजिए यहाँ पर लिख लीजिए ए बी सी डी, ठीक है, ई एफ जी एच, ठीक है, ये हो गया। तो ए बी एक रेखा हो गया ए बी, ठीक है, B D A B B D, और यहाँ से यहाँ एक बी डी हो गया, बी डी, ठीक है। उसके बाद डी एफ, ठीक है, तो डी से एफ यहाँ पे देख लीजिए, ये डी से एफ, डी एफ हो गया, और एफ एच यहाँ से यहाँ एफ एच हो गया, एफ एच हो गया, ठीक है। उसके बाद डी एच, और यहाँ से देखिए ये डी से एच सरल रेखा ये भी है, तो डी एच हो गया, ठीक है। डी ए, अब देख लीजिए डी से ए ये भी सरल रेखा है, तो डी ए, ठीक है। उसके बाद बी एफ देख लीजिए कहाँ पे बी है, बी है और एफ है, यहाँ से ये सरल रेखा हो गया, ठीक है, तो बी एफ, तो कुल ऐसे आपके बारह रेखा होंगे सरल रेखा, ठीक है। देखिए जो इससे सीधे ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, ठीक, ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, ठीक है। तो कुल बारह रेखा आपके आ जाएंगे, ठीक है। इसको आप लोग कर लीजिएगा।
बत्तीस नंबर प्रश्न है, ए डी से नाटा है, यानी डी छोटा है किससे, ए से, ठीक है, परंतु सी से लंबा है, तो सी से लंबा है ए, डी से नाटा है, ठीक है, और डी बी से नाटा है, डी जो है किससे नाटा है, बी से नाटा है, बी से नाटा है, परंतु ए से लंबा है, परंतु ए से लंबा है, हो गया। अब देखिए कहाँ का ई ए से नाटा है, तो ई किससे नाटा है, ए से नाटा है, ठीक है, परंतु सी से लंबा है, परंतु सी से लंबा है, ठीक है। तो दो सबसे लंबे कौन है, तो ये आप, आप तीनों को मिलान कर दीजिए, यहाँ पे देख लीजिए सी ई ए डी फिर बी, ठीक है, ये लंबाई बढ़ता क्रम है, ठीक है, अर्थात डी हो गया और बी हो गया जो क्या है सबसे लंबे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे बी और डी आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, ठीक है। तेईस तैंतीस नंबर प्रश्न है, यदि दिल्ली को कूट भाषा में H I P L M हो तो इसको Q E H E W को क्या कहेंगे। अब देख लीजिए इसको क्या करेंगे, देख लीजिए डी से एच किया है तो प्लस चार हुआ है, A B C D E F G H चार हुआ है, फिर ई से आई किया है प्लस चार हुआ है, एल से पी करेंगे प्लस चार होगा, एच से एल करेंगे प्लस चार होगा, आई से एम करेंगे प्लस चार होगा। उसी तरह के इससे चार क्यू में चार जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, चार या तो पीछे कर लीजिए, ठीक है, पीछे का निकालना है ना तो चार पीछे कर लीजिए तो क्या आ जाएगा, एम आ जाएगा, ई ई से चार पीछे हो जाएगा क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा, एच से करेंगे तो क्या आ जाएगा, डी आ जाएगा, और वी से चार पीछे करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका, आर आ जाएगा, फिर ई से करेंगे तो फिर ए आ जाएगा, फिर क्या आ जाएगा, एस आ जाएगा, ठीक है। तो M A D R A S Madras हो जाएगा, ठीक है। तो कहाँ मद्रास लिखा है, बी में मद्रास लिखा है, ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, पच्चीस अंग्रेजी के वर्ण नीचे लिखे दिए गए हैं, ठीक है, यदि इन सभी को वर्ण के क्रम के अनुसार व्यवस्थित किया जाए तो किस अक्षर का स्थान नहीं बदलेगा, ठीक है। अब देख लीजिए पहला रो में हम देखेंगे हैं तो ये सी यहाँ पे आ जाएगा, सी, फिर सी के बाद डी ई एफ आता है तो एफ यहाँ हो जाएगा, यानी दोनों बदल गया। फिर क्या आता है, फिर एम आता है, ठीक है, तो फिर तीसरे पे यहाँ पे एम आ जाएगा, ठीक है। फिर क्या आता है एम के बाद you we you आता है, वी आता है, ठीक है। तो ये देख लीजिए क्रम के अनुसार हो गया, सी के बाद एफ आता है, एम आता है, फिर यू, यू आता है, फिर वी आता है, ठीक है। इसी अनुसार इसको भी बैठा देंगे, इसी अनुसार इसको भी बैठा देंगे, इसी अनुसार इसको भी बैठाएंगे, इसी अनुसार इसको भी बैठाएंगे, ठीक है। तो कौन सा पूछ रहा है कि किस अक्षर का स्थान नहीं बदलेगा, तो वो अक्षर आपका देख लीजिए कौन सा है, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए वाई, ठीक है, एन का एन के बाद जी के बाद टी, फिर वाई नहीं बदलेगा, और एक देख लीजिए यहाँ पे ओ नहीं बदलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो अक्षर ऐसे मिल रहे हैं कि ये अपना स्थान नहीं बदलेंगे, ये क्रम से लग भी जाएंगे और ये अपना स्थान नहीं बदलेंगे। तो यहाँ पे वाई तो दे दिया है, ओ नहीं दिया है, तो दोनों अक्षर हो जाएगा, ठीक है, दो अपना क्रम नहीं बदल रहे हैं सीरियल से लगाने पर, ठीक है। तो यहाँ पे आपका टी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। पैंतीस नंबर प्रश्न है, ए और बी हॉकी और फुटबॉल खेलते हैं। यहाँ पे हॉकी फुटबॉल, हॉकी फुटबॉल ऐसे इस तरह बना लीजिएगा, फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस, ठीक है, वॉलीबॉल। तो क्या कर रहा है, ए बी हॉकी और फुटबॉल खेलते हैं, ठीक है। तो ए और बी क्या खेलते हैं, हॉकी और फुटबॉल खेलते हैं, हॉकी और फुटबॉल खेलते हैं, ठीक है। इस तरह से आप सॉल्व करेंगे तो आसानी से आ जाता है। खेलते हैं बी और सी क्रिकेट खेलते हैं, बी क्या खेलता है, क्रिकेट खेलता है, सी क्या खेलता है, बी सी क्रिकेट और फुटबॉल खेलते हैं, ये फुटबॉल वो खेलेगा सी, बी तो ई ए भी हॉकी, ए भी फुटबॉल खेलता है, और सी वाला क्या खेलता है, क्रिकेट और फुटबॉल, तो फुटबॉल क्रिकेट भी हो गया, ठीक है, ये सी वाला। सी और ई क्रिकेट और वॉलीबॉल खेलते हैं, सी और ई क्या खेलते हैं, तो क्रिकेट और वॉलीबॉल खेलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से सजाएंगे आप। तो क्या पूछा है, तो कौन हॉकी, फुटबॉल और टेनिस तीनों खेलता है, तो वो आपका डी आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस तरह से A B C D E F कर लीजिएगा, हॉकी क्रिकेट कर लीजिएगा, उसके बाद टिक लगाते चले जाइएगा, कौन तीनों खेल रहा है उसको मिला दीजिएगा, तो यहाँ पे डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। छत्तीस नंबर प्रश्न है, एक कारखाने में दस परसेंट कर्मचारियों का वेतन जो है बीस हज़ार है, तीस तीस परसेंट कर्मचारियों का वेतन पच्चीस हज़ार है, पचास परसेंट कर्मचारियों का वेतन तीस हज़ार है, दस परसेंट कर्मचारियों का वेतन चालीस हज़ार है, औसत वेतन कितना होगा? तो औसत वेतन बराबर क्या होता है, कर्मचारियों का कुल वेतन, ठीक है, कर्मचारियों का कुल वेतन बटे क्या हो जाएगा, कर्मचारियों की कुल संख्या, कर्मचारियों की कुल संख्या, अब इसी को हम लोग ऐड कर देंगे, ठीक है, कर्मचारियों की कुल तो दस दस गुणे बीस हज़ार है, धन तीस गुणे पच्चीस हज़ार है, फिर धन पचास गुणे तीस हज़ार है, ठीक है, तीस हज़ार है, धन क्या है, दस गुणे चालीस हज़ार है। अब बटे इसका कितना आ जाएगा, दस धन तीस धन पचास धन दस, यही ना है कर्मचारियों की संख्या। अब इसी को सॉल्व करेंगे तो एक यहाँ पे दस हज़ार हम जो है कॉमन ले लेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस धन पचहत्तर धन डेढ़ सौ धन चालीस बटे सौ, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, सौ गुणे दो सौ पचासी बराबर अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, ठीक है। तो ऐसे ही बड़े बड़े प्रश्न पूछे जाएंगे तो इसको देखकर बहुत आसान रहता है, थोड़ा लंबा रहता है, पढ़ने में समय लगता है, लेकिन ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। और ऐसे ही परीक्षा में यूपीएससी द्वारा जितने भी मतलब शिक्षक भर्ती के लिए किया जाता है, ऐसे ही प्रश्न रखे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही हो जाएगा, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर के कर सकते हैं, बहुत ही आसान प्रश्न है। सैंतीस नंबर प्रश्न है, अमन, अनिल और अतुल दस रुपये की लॉटरी टिकट खरीदने के लिए जो है सहमत हैं। अमन जो है पाँच रुपया, अनिल तीन रुपया और अतुल दो रुपया का योगदान करता है। वे इस बात पर सहमत हैं कि यदि वे इस टिकट के साथ कुछ भी जीतते हैं तो उनके योगदान के समान अनुपात में इसे साझा किया जाएगा। अगर वे पच्चीस हज़ार जीतते हैं तो अनिल को कितने रुपए मिलेंगे, ठीक है। तो अब देख लीजिए, अमन, अनिल, ठीक है, और अतुल का योगदान का अनुपात कितना था, तो पाँच संबंधित तीन रुपया संबंधित दो रुपया था, ठीक है। तो अनुपातिक योग क्या हो जाएगा, तो पाँच धन तीन धन दो बराबर कितना हो जाएगा, अनुपातिक योग दस रुपया हो जाएगा, ठीक है। अनिल का भाग पूछ रहा है तो अनिल टोटल कितना रुपया मिल जीत रहे हैं, पच्चीस हज़ार, तो अनिल का भाग पूछ रहा है तो तीन गुणे दस बटे गुणे पच्चीस हज़ार, ठीक है। अब इसी को काट देंगे तो कितना आ जाएगा, तो पचहत्तर सौ, ठीक है। तो अनिल का कितना भाग आ जाएगा, तो पचहत्तर सौ, ठीक है। प्रश्न देखने में बड़ा लग रहा है, ठीक है, प्रश्न देखने में बड़ा लगेगा लेकिन बहुत ही आसान, जब उसको एक बार दो बार पढ़ेंगे तो प्रश्न आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अड़तीस नंबर प्रश्न है, एक आयत की परिधि सत्तर इकाई और उसका क्षेत्रफल जो है दो सौ छिहत्तर इकाई है, तो उसकी सबसे लंबी भुजा का मान बताना है। तो माना लंबाई एक्स इकाई है, ठीक है, चौड़ाई क्या हो जाएगी, वाई हो जाएगी। आयत का परिमाप क्या होता है, दो लंबाई धन चौड़ाई होता है, ठीक है। तो दो यक्स धन वाई बराबर कितना है, सत्तर है, तो यक्स प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा, एक्स वाई बराबर पैंतीस हो जाएगा। ये समीकरण वन हो जाएगा आपका, ठीक है। अब आयत का क्षेत्रफल क्या होगा, यक्स गुणे वाई हो जाएगा, तो यक्स इंटू वाई बराबर कितना है, दो सौ छिहत्तर है, दो सौ छिहत्तर दिया है यहाँ पे, ठीक है। अब क्या करेंगे, यक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर करके यक्स प्लस वाई स्क्वायर और माइनस फोर एक्स वाई हो जाएगा, ठीक है। आप क्या करेंगे, यहाँ पे पैंतीस का स्क्वायर माइनस चार गुणे दो सौ छिहत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब देख लीजिए, एक बाईस सौ पच्चीस, बाईस सौ पच्चीस माइनस एक हज़ार चार आ जाएगा और इसको घटा देंगे जब इसमें माइनस करके तो कितना आ जाएगा, एक सौ इक्कीस आ जाएगा आपका मान। तो यक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। तो समीकरण एक कितना, एक में कितना आया था, समीकरण एक में पैंतीस आया था और समीकरण दो में कितना आया, ग्यारह आया, ठीक है। तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा, तेईस और वाई बराबर कितना हो जाएगा, बारह, ठीक है। तो अतः सबसे लंबी भुजा कितनी है, तो वो तेईस सेंटीमीटर की हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
उनतालीस नंबर प्रश्न है, पॉइंट ज़ीरो पॉइंट नाइन गुणे ज़ीरो पॉइंट नाइन गुणे ज़ीरो पॉइंट नाइन माइनस इतना इतना बटे इतना बटे इतना। तो इसको क्या करेंगे, ज़ीरो पॉइंट नाइन का होल क्यूब कर सकते हैं ना, माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर का क्यूब कर सकते हैं। अब इसी को बटे क्या करते हैं, ज़ीरो पॉइंट नाइन का स्क्वायर हो गया, देखिए दो दो है नीचे, ठीक है, प्लस है यहाँ पे, तो ज़ीरो पॉइंट फोर का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस है प्लस ज़ीरो पॉइंट नाइन गुणे ज़ीरो पॉइंट फोर, ठीक है। तो अब इसी को सॉल्व कर लेंगे। अब मान के हम मान लेते हैं ए बराबर zero point nine square, B बराबर ज़ीरो पॉइंट फोर स्क्वायर, तो A plus A cube minus B cube, ठीक है, बटे A square plus B square plus two A B हो जाएगा। तब इसी को हम उस फार्मूला से जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए माइनस बी को हम कॉमन लेंगे तो A square plus B square plus A B हो जाएगा, बटे क्या हो जाएगा, A square plus B square plus A B हो जाएगा, ठीक है। अब बराबर ए माइनस बी बच जा रहा, कट गया, ए माइनस बी बचा जा रहा है, तो ए का मान कितना हम लोग माने हैं, तो जीरो पॉइंट नाइन माने हैं, माइनस ज़ीरो पॉइंट फोर, ठीक है, तो इसको घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो इसका मान कितना आ जाएगा आपका, जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न है, जिराक्स मशीन से एक पेज पर बने एक चित्र को मूल आकार से कम करके पचहत्तर परसेंट कर दिया गया। इस प्रतिलिपि को फिर बीस परसेंट और छोटा किया गया। अंतिम प्रतिलिपि में मूल चित्र कितने प्रतिशत का आकार था? तो जिराक्स का पेज का आकार हंड्रेड परसेंट था पहले, ठीक है, कम करके कितना किया गया, पचहत्तर परसेंट कर दिया गया, ठीक है। अब प्रतिलिपि को बीस परसेंट और छोटा कर दिया गया, ठीक है, यानी पचहत्तर परसेंट गुणे बीस बटे सौ कर दिया गया, बराबर कितना हो गया, कुल कितना हो गया, पंद्रह परसेंट हो गया। पुनः आकार जो है पंद्रह परसेंट हो गया। अब मूल आकार कितना था, मूल आकार सौ परसेंट था, ठीक है, अब सौ परसेंट का जो है पंद्रह परसेंट हो गया। तो यहाँ पे कौन सा आंसर सही हो जाएगा, तो मूल आकार कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंट हो जाएगा। तो ए ऑप्शन इसमें आपका सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये रहे महत्वपूर्ण चालीस प्रश्न जो सिलेबस के अनुसार सभी प्रश्नों को इसमें इन्वॉल्व करिए किया गया है। कैसा लगा वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं अगले पार्ट में। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।